इस वकी बड़ी खबर करो करते हैं कानपूर जोती मुर्डर केस से जो यह खबर है जहाँ पर कानपूर के कोट में पती पियूश की पिटाई कर दी गई है वकीलों ने पती पिऊश की पिटाई की है क्योंकि पिऊश पर ही आरोप है कि उसने अपनी पत्नी का खतल करवाया है जो पेशी के लिए आज कानपूर कोट पिऊश को ले जाया गया तो वहाँ पर वकीलों ने उसकी पिटाई कर दी है उसकी तस्वीरे हम आपको दिखा रहा है कानपूर कोर्ट परिसर की तस्वीरे हैं यह जो आप देख रहे हैं पुलिस जैसे ही पहुँची पिउश को लेकर वहाँ पर यह देखिए वकील गारी में घुसने की कोशिश करने लगे और पिउश की पिटाई करना चाहते थे यह वकील नाराजगी पूरे कानपूर में इस जोती मर्डर केस को लेकर है और यह देखिए कैसे वकीलों ने पुलिस की जीप में घुसने की कोशिश करते हुए पिउश की पिटाई करने की कोशिश की है कानपुर का जोती मर्डर केस जिसमें पियुश ने पुलिस को बताया कि जोती को कुछ लोगों ने अगवा करके उसे मार दिया है लेकिन बाद में खुद पियुश पर ही आरोप पुलिस लगा रही है कि पियुश ने ही अपनी पपनी का मर्डर करवाया है और खबर ये भी मिल रहे कि पूटाश में पियूश ने अपना गुना कबूल भी कर लिया है और इसके बाद जब कानपूर कोट पियूश को ले जाया गया आज पेशी के लिए तो वकीलों ने पियूश पर हमला करने की कोशिश की विपिन 24 जानकारी के साथ हमाई साथ जुर गए है विपिन तस्वीरे हम देख सकते हैं क्या ये सभी लोग वकील है जो पुलिस की जीप में घुसकर पियूश पर हमला करने की कोशिश कर रहे है वकीलों ने पियूश पर हमला करने की कोशिश की है जो इन तस्वीरों में दिख भी रहा है कि पुलिस की जीप में घुसकर ये वकील पियूश को मारने की कोशिश कर रहे है नाराजगी है जोती मर्डर केस से